श्री कुष्ण चंद्र महारावज कीजे श्री मत्भगवत गीता सरल हिंदी लेखक तता अनुवादक केबले वासि महंत श्री जैती राज बावाजी महानुवाव जालंदरी अध्याए चतुर्त श्री बगवान वाज श्री बगवान जी बोले की हे अरजुन मुक्ति को दे ले विवस्वत को सुनाया था विवस्वत ने अपने पूत्र मनु को सुनाया और मनु ने अपने पूत्र इश्वाकू को सुनाया इस प्रकार परंपरा एक दूसरे से प्राप्त करके यही ज्यान योग राज रिश्यों को प्राप्त हुआ है परंतप अर्जुन बहुत का ग्यान योग का लोप हो गया अब वही यह पुरातन ग्यान योग मैंने तुम को सुनाया है क्योंकि तुम मेरे बड़े प्यारे भक्त हो यह बड़ी उत्तम वस्तु है इसलिए जब तक पूरा दिकारी गुरु आग्या कारी शिश्य ना मिले तब तक तुमने यह ग्यान रूपी कंचन की डबी में इस अमुलक ग्यान रूपी हीरे को संबाल कर रखना क्योंकि यह समय पर सब के मनुरत पूरण करता है अर्जु नुवाच तब अर्जु ने पूछा कि हे बगवान जी आपका जन तो बसुदेव देव की गर हुआ है और विवस्त का जन तो अर्जुन का यह प्रशन सुनकर शिरी बगवान जी बोले शिरी बगवान वाच हे अर्जुन मेरे और तुमारे कई जन्म वैतीत हो चुके हैं उन जन्मों को मैं जानता हूं तुम नहीं जानते क्योंकि जीवं को ग्यान और मुक्ष देने के लिए अपनी इच्छा नुसा सो तंतरता से मैं युग-युग में अवतार धारन करता हूं और यह सब जीव कर्मों के बंदन में फंसे हुए पर तंतरता से जन्म लेते हैं तुम भी जीव हो तुमने भी कर्मों के अदिन होकर ही जन्म लिया है इसलिए तुम मेरे जन्मों को नहीं जानते हैं ए से मैं अपनी माया का चोला धारन करके अपने भक्तों के लिए अवतार धारन करता हूं। हे अर्जुन, पीछे मैंने जो अवतार धारन कीये हैं और जो आगे अवतार धारन करूंगा, हुझी सुनो। सत्युग में ध satisfaction अवतार और नाम माता के उधर से inhabitari keeping a हैं प्रवर अवतार और प्रशान्त अवतार होई थे सोः मैंने ही धारन किजी थे और अपने सेवक प्रम्हा की प्रात्र्वना सुनकर सनकादिक life को ज्यान देने के लिए हनस अवतार भी मैंने नामक राजा और मालन देवी नामक माता के उधर से हरिपाल अर्थात महापुरु श्रीचा करदर नाम से प्रगट होंगा इस परकार मैं युग-युग में अवतार दारन करता हूं हे अर्जुन जिस समय धर्म का नाश होता है और अधर्म की विद्धी होती है उस समय मैं अपने आपको प्रगट करता हूं इस परकार सादु महात्माओं की रक्षा और नश्ट प्रष्ट जो पापी लोग हैं उनका नाश करने के लिए युग-युग में अवतार दारन करता हूं इस परकार देवता और मनुश्यों की शक्ति के बाहर समर्थ रूप दिव्य प्रकाश वाले और तेज वाले मेरे जन्म कर्मों को जो पुरुष यथार्थ जानता है सो पुरुष तुख रूपी इस चोले को छोड़कर मुझको प्राफ्ट होता है फिर वह इन जन्मर स्ट्री, कन्या, पुत्र, बाई, गरवार इन से मोह नहीं करते और नाही किसी का भै मानते हैं अभिमान का नाश करके एक मेरा ही सच्चा सहरा पकड़ते हैं मुझको ही सब का स्वामी मानते हैं सोपरानी घ्यान और बक्ति के जल्स नान से कुवित्र होकर मुझको प्राफ् ने और जुन जो मुनिश्य जिस भाव से मेरा भजन करते हैं मैं भी उनको वैसा ही फल देता हूं और यह सब मुनिश्य मेरे कह हुए मार्ग पर चलते हैं और जो सकाम भाव से संसारी वस्तू, धन, स्त्री, उत्र के लिए मेरी भक्ती करते हैं मैं भी उनको वही वस्तू देता हूँ जो समय पाकर नाश हो जाती है और जो मेरे प्यारे भक्त, निशकाम भाव से अपनी मुक्ती के लिए मेरी भक्ती करते हैं मैं भी उनको संसार के दुखों से चुड़ा कर अपना अविनाशी सुख देता हूं। ऐसे यह सकाम और निशकाम दोनों मार्ग मेरे ही कह हुए हैं। हे अरजुन जो मुनुष्य लोब में फसे हुए फल की इच्छा से देवता की वक्ती करते हैं। उनकी आशा इस संसार में जल्दी पूरी हो जाती है। जैसे कोई एक लोबी मुनुष्य अपना मतलब पूरा करने के लिए दूसरे ग्रीव लोगों की निंदा बदखोई करके अत्वा कुछ लालच देखकर राजा के छोटे बड़े नौकरों को परसन करके अपना मतलब उस समय तो पूरा करी ही लेते हैं। परंतु जब वे नौकर लोग उन लोबी मुनुष्यों को अच्छी तरह से पैस्चान लेते हैं और मन में निश्चे कर लेते हैं कि ये लोबी मुनुष्य हैं। इन्होंने बहुत लोगों के साथ विश्वास गात किया है और उनको बहुत दुख दिया है। ऐसा समझकर फिर वही नौकर उन लोबी मुनुष्यों को कठिन सजा देते हैं और जल्दी नहीं छोड़ते। ऐसे वह लोबी मुनुष्य उन छोटे बड़े राजा के नौकरों को छोड़कर सच्चे मन से अपने मालिक के राजा के पास जाने का यतन नहीं करते। अंत में उनकी बहुत बुरी गती होती है, ना उन पर राजा के नौकर ही परसंद रहते हैं, ना राजा ही परसंद रहता है, जिदर जाते हैं, उदर धक्के ही खाते हैं, और जो मनुश्य अपने राजा को मिलने का यतन करते हैं, और उस राजा को परसंद करने के लिए बोगते में बहुत समय व्यतीत हो जाता राजा भी मन में जान लेता है कि युदे मिलने के लिए दुकह पाया है फिर वह राजा उन मनुश्यों को बड़े प्रेम से मिलता है और उनकी सब इच्छा पूर्ण करता है और बड़ा इनाम देता है जो उनकी कई पीडियाँ खाती रहती है इस परकार राजा जब उन मुनिष्ट्राइश्यों पर प्रसंद होता है तब उन मुनुष्यों से राजा के नौकर चाकर सब बय मानते हैं इस परकार लोब में में फसे हुए मूर्ख मुनुष्य स्वर्ग वैकुंट स्त्री पुत्र और धन की प्राप्ति के लिए कई प्रकार के त्री गुन वरत तब करके देवी देवताओं को और भूत प्रित्तों को प्रसंद करते हैं फिर वे देवता प्रसंद होकर कर्म गति के अनुसार उन मुनुष्यों की इच्छा जल्दी पूरी करते हैं प्रंतु जब समय पूरा हो जाता है तब स्त्री पुत्रों क काल घेर ले जाता है धन का नाश हो जाता है जिन निर अपरादी जीवों की बली देकर देवताओं को प्रसंग किया था वे देवता भी उनके दुश्मन होकर उन्हें स्वर्ग से यंपुरी में धक्का दे देते हैं वहां बहुत समय दुख बुकत कर फिर 84 के फेरे में छोड दिये हैं फिर मैं भी उन भक्तों पर परसंग होकर इस लोक में उनकी सब इच्छा पूर्ण करता हूं और परलोक में अपना अविनाशी सुख देता हूं है अरजन अपने अपने गुन करमा के अनुसार यह जो ब्रामन शत्रिये वैश्य शुद्र चारवरन नजर आते हैं यह मर्यादा इनकी प्रकूती के अनुसार मैंने ही बांदी है है अरजन मुझको करमों के फलों की इच्छा नहीं है इसलिए मुझको करमों के बंदन नहीं लगते इस परकार जिसने ग्यान की दृष्टी से मुझको देख लिया है वह भी करमों के बंदन में नहीं फंस्ता पहले समय में भी भहुत से लोगों ने ज्ञान की दृष्टी से मुझको निरलेप जानकर मोक्ष की इच्छा करके मेरी आग्या के अनुसार ही कर्म किये हैं इसलिए तुमको भी उन्ष्रेष्ट पुर्षों का ही मार्ग सुविकार करना चाहिए अर्थात तुमको भी मुझी इश्वर की आग्या के अनुसार ही गर्म करने चाहिए ए अरजुन कर्म कौन से होते हैं और अकर्म कौन से होते हैं इन दोनों को समझना बड़ा कखिन है बड़े बड़े पंडित भी ब्रहंती में पढ़ जाते हैं अब सुनो में तुमको वह कर्म समझाता हूं। जिन कर्मों को समझ कर इस दुख रुपी संसार सागर से तुम जल्दी पार हो जाओगे। हे अरजुन बेदों का जो त्रीगुन ग्यान उस ग्यान के अनुसार चारो युगों के जो धर्म है उन धर्मों को कर्म कहते हैं और इस त्रीगुन ग्यान से बिन जो मेरा निर्गुन ग्यान है उस ग्यान के अनुसार जो मेरा धर्म है उसको विशेश कर्म कहते हैं और जो हिंसा रूपी पाप कर्म है उसको अकर्म कहते हैं। इन तीनों को पहले ठीक परकार से समझना चाहिए, पीछे कर्म करना चाहिए। फिर मैं भी उस धर्म रूपी कर्म में सहायता करता हूँ। और वही सब कर्म के करने वाला योगी है। हे अरजुन धर्म रूपी कर्म में अधर्म किस परकार देखा जाता है। सो सुनो, जैसे कोई मुनिश्य चो रास्ते पर खड़ा हुआ है और उसने देखा कि एक गाएं दोड़ती दोड़ती पूर्व दिशा से आई और उत्तर दिशा के तरफ चली गई। पीछे से उस गाएं को डूनता डूनता एक कसाई भी आ पहुंचा। तब उस पापी कसाई ने पूछा कि हे मुनिश्य मेरी गाएं किस तरफ गई है। सो कहो तब वह मुनिश्य अपने मन में विचारने लगा कि सच बोलूँगा तो यह कसाई गाएं को पकड़ कर उसका वद करेगा। और यह अदरम मेरे माथें पड़ेगा। और जूट बोलूँगा तो गौई गाएं के प्रान बच जावेंगे। मुझको भी पुन्य प्र को धरम रूपी करम में अधरम देखना कहते हैं। और सुनो किसी एक भले प्रोपकारी मुनिश्य से अचानक महापाप हो गया। तब राजा के दरवारी लोग उस मुनिश्य को राजा के पास पकड़ कर ले गए। राजा ने उस मुनिश्य को कहा कि तेरी गवाही देने व आजा के दरवार में गया। उसने अपने मन में सोचा कि यदि मैं सच बोलूँगा तो यह बहतों का पालन करने वाला परुपकारी मुनिश्य फासी पर चड़ाया जाएगा। और मेरे माते अधरम पड़ेगा। और जूट बोलूँगा तो यह भला मुनिश्य बच जावे और मुझको भी पुन्य प्राप्त होएगा। ऐसा विचार करके उसने जूट बोलकर उस परुपकारी मुनिश्य को बचा लिया। इसको भी धरम रूपी करम में अधरम देखना कहते हैं। और भी सुनो, दान करना यह सबका परम धरम है। परन्तु कूपात्र को दान देन महापाप है। इस परकार सब करम सोच समझ कर करने चाहिए। इसी को धरम रूपी करम में अधरम देखना कहते हैं। हे प्यारे कूपात्र किसको कहते हैं। सो सुनो, जो मेरी भक्ति से रहित और अपने आपको ब्रह्मन कहने वाला, मदिरा पीने वाला, मांसाहार, जुवा खेलने वाला, विश्वास घात करने वाला, परस्त्री घमन करने वाला, नास्तिक इस परकार बुरे करम करने वाला। कितना भी भारी पंडित अत्वा सन्यासी क्यों न होवे, उसको कूपात्र समझना चाहिए। ऐसे कूपात्र को जो पुर्षधान करता है, उसको लोग प किसी की निंदा बद खोई करनी यह अधरम है परंतु ठग मुनिश्य का हाल सुना कर उस ठग के हाथ से किसी भोले भाले धर्मात्मा मुनिश्य का बचाव करना यह धरम है इसको अधरम रूपी अकरम में धरम देखना कहते हैं और सुनो सन्यासी को एक स्थान पर निवास करना यह अधरम है परंतु उसके निवास करने से उसका सद संकर के यदि को एक पापी प्रानी धर्मात्मा बन जावे तो यह धरम है इसको भी अधरम रूपी अकरम में धरम देखना कहते हैं और भी सुनो किसी को दुख देना यह महा अधरम है परंतु किसी पापी को दुख देने से यदि किसी धर्मात्मा प्राही को सुख मिले तो यह धरम है परंतु उस पापी को जान से नहीं मानना चाहिए क्योंकि जान से मानने से इंसा करने का फल भोगना पड़ेगा इस प्रकार सब करम सोच समझ करने चाहिए इसी को अधर्म रूपी अकरम में धर्म देखना कहते हैं हे अरजुन जो पुरुष फल की इच्छा को त्याक कर निर्गुन ग्यान के अनुसार कर्म करता है और वह करम मेरे अरोपन करके ज्यान रूपी अग्नी में जला देता है वही पुरुष घ्यानी है और परममंश कहाता है यह प्यारे जिस पुरुष ने मेरा ही आसरा पकड़ा है मेरी भक्ती में ही प्रसन है कर्म फल की इच्छा तक नहीं करता सोपुरुष कर्म करता हुआ भी निलेप रहता है उसको कर्मों के बंदन नहीं लगते जिसने वासना का नाश करके मन और बुद्धी का कोकाबु में कर लिया है संसारी भोगों को विश्च के समान जानकर उन भोगों का द्या कर दिया है वे पुरुष केवल शरीर मात्र से करम करने वाला जानो उसको कोई बंदन नहीं लगता ऐसा वे पवित्र महात्मा बिना मांगे बोजन आचादन जो वस्तु प्राप्त हो जाए उसी में प्रसन रहता है किसी के साथ प्रीती नहीं करता ही अर्जन जिसकी कामना का नाश हो गया है जिसका ना कोई शत्रू है ना मित्र है मेरी प्राप्ती के लिए जिसको ज्ञान की पौड़ी प्राप्त हो गई है नैतिक नमितिक यह सब कर्म मेरे अरपन करता है उस ज्ञानी पुरुष के सब बंदा नश्ट हो जाते हैं है अरजुन मुझको प्रसंद करने के लिए ये मनुश्य बहुत परकार से मेरी भक्ती करते हैं सो सुनो मुझ सर्व व्यापक को अगनी की नियाई परकाशमान जानकर मेरे नाम रूपी मंत्र का जब करते हैं मेरे नमित चंदन दौ पादी सुगंधित वस्तो दिखाते हैं गृत कपूर जला कर मेरे नमित आर्ती करते हैं मेरी आज्या के अनुसार नातिक नमितिक सब कर्म करते रहते हैं ऐसे जो प्वित्र आत्मा वे मुझको ही प्राप्त होते हैं और कितने एक योगी जन मेरी मूर्ति को अपने अंतकरन में स्थापन करके मेरा पूजन करते हैं, अत्वा मेरी संबंधित वस्तों का पूजन करते हैं, कई महात्मा तो मेरे नाम का ही जब करते रहते हैं, सो जब म मुझको और्पन करते हैं कई एक तपस्वी नेत्र कान तवचा जीवा नासिका इन ग्यानिद्रियों को विश्यों से रोकना ही मेरा पूजन समझते हैं कई एक गरस्ती योगी शब्द स्पर्श रूप रस गंद इन विश्यों को वोगते हैं प्रंतो इन में आसक्त नहीं होत करते अर्थात ग्रस्त धरम के अमसाल खाना पीना पहननmile देखना बूलना सुनना इत्यादी सब घरम करते हैं तन्सक्त राट दिन woven उडास रहते हैं क्योंकि उनको अपनी मृत्य मित दिहाई कई एक योगी कर्म इंद्रियों को ग्यान इंद्रियों को प्रान इंद्रियों को अपने अपने कर्मों से रोक कर मन को वश करके दीरे दीरे अपने जीवात्मा को मुझ पर मात्मा की तरफ लगाने का यत्न करते हैं। कई एक भक्त अच्छे कर्मों से दन कमाकर परसन मन होकर निशकाम भाव से मेरे ग्यानी महात्माव को दान करते हैं। कई एक पहाडों परवतों में रहते हैं, सर्दी गर्मी सहन कर मेरी दपस्या करते हैं। कई एक मेरी ब्रह्म विद्या का अभ्यास करते हैं, दूसरों को भी कराते हैं। कई एक योगी बड़े यत्न से ब्रह्म चरे वरत को धार्म करके एकांत वासी होकर मेरी आज्यानुसार अपने श्रीर को सुखार डालते हैं। कई एक योगी प्रानवाईू और अपनवाइू की गति को रोकर अपन्वाईू में प्रानवाईू को बंद करते हैं। इस परकार प्राणायां करके त्रीगुन ग्यान के अनुसार मुझपरव्रम की भक्ती करते ह। और कई एक युक्त आहार करने वाले अर्थात थोड़ा गोजन करने वाले योगी प्रानवायू को प्रानवायू में बंद करते हैं अर्थात श्वासों को अस्त दीरे दीरे बहर चोड़ते हैं ऐसे यह है अपने सुधर्म को जानने वाले योगी विश्यों से चित की वृत्यों को रोकर मन को मुझ में लगाकर अपने पापों का नाश करते हैं हे कुरु कुल के वीर अर्जुन मेरे भक्त मेरा बजन पूजन करके मेरे ग्यानियों को भोजन कराकर बाकी जो बचा हुआ अमरित रूपी पर साथ वे आप भोजन करते हैं इस परकार वे मेरे भक्त मुझ सनातन इश्वर को प्राप्त कर लेते हैं और जो परानी इस परकार धरम करम नहीं करते सो परानी लोक पर लोक में कभी सुख नहीं पाते हे अरजुन ऐसे बहुत परकार से मैंने अपने धरम कहीं है और यह सब धर्म करम करने से ही होते हैं जब तुम इन धर्मों को अच्छी तरह से जानोगे फिर तुम संसार के बंदनों से सहज ही चूट जाओगे हे शत्रों को जीतने वाले अरजुन यह जो पीछे मैंने निर निराले भक्ती मार्ग कहीं हैं यह सबी उत्तम मार्ग हैं प्रन्तो इन मार्गों में जो निर्गुन ग्यान योग युक्त भक्ती मार्ग है यह सबसे उत्तम मार्ग है यह सब निर्गुन ज्ञान युक्त मारग में आकर संपूर्ण हो जाते हैं ऐसा यह सब से उन्चा भक्ति मारग मुनश्य को किस परकार प्राप्त होता है सो सुनो पहले मुनश्य पूर्ण सद्गुरु का शोध करे अब सद्गुरु के लक्षिन सुनो वै गुरू ब्रह्मचारी होए, वैशनव धर्मी, मेरी अनन्य वक्ती करने वाला होए, साधी वृत्ती वाला होए, ब्रह्मविद्या जानने वाला अभिमान रहित, किसी को दुखावे नहीं, किसी के दुखाए दुख्ये नहीं, सदा संतोशी रहने वाला त्यागी, जिसका कोई स्थान नहीं मोह ममता से रहित अपनी इच्छा से पृत्वी पर विचरने वाला ऐसा सत्व पात्र गुरू होए तब उसकी शरण जाकर साश टांग धंड़ पडाम करके प्रात्ना करके कि आप इशर के समान सत्व पात्र हो जीवों के कल्यान के लिए विचरते हो और मैं पापी कामी क्रोदी लोबी हंकारी जन्म जन्म का अपरादी हो संसार के तीनों तापों से बहुत दुख्या हो इस परकार नम्र भाव से प्रात्ना करके जो कुछ सरे बने सद्थ गुरू के आगे बेंट रखें किसी परकार की वंचना ना करें। इस परकार शुरद्धा भक्ति से प्रशन करके कि हे महात्मा जन, हे परमहंस, हे ग्यानी पुरुष, इस जीव को जन्मरम का दुख किस कारण से होता है। विद्या रो विद्या क्या वस्तू है। जीवात्मा और परमात्मा किसको कहते हैं। त्रीगुन ज्यान युक्त भक्ति मारग कौन सा है और उससे श्रेष्ट जो निर्गुन ज्यान युक्त भक्ति मारग है वह कौन सा है। यह सब बेद परसन होकर समझाओ जी। फिर वे चारोपदार्थों को जानने वाले यथार् अज्यानी गुरू शिश्य को धर्म अधिकारी देखकर मेरी ब्रह्म विद्या का वुदेश करते हैं अज्यान ब्रह्म का नाश करते हैं ऐसा पवित्र गुरू धारंग करना चाहिए हे पॉंडु पुत्र मेरा पवित्र ब्रह्मिद्या जब तुम को प्राप्थ होगे तब तुम इस मोह रूपी अज्यान के जाल से अपने आप मुक्त हो जावोगे फिर इस ग्यान रूपी दीपक से तुम सब भूतों को अपने में और मुझ में देखोगे यदि तुम अपने आपको पापी समझते हो तो भी इस ग्यान रूपी नौका से इस दुख रूपी संसार सागर से सहज ही तर जाओगे हे अरजुन जैसे बढ़कती हुई अगनी गीले सुखे सब परकार के वनों को जलाकर भस्म कर देती है इसलिए मुक्ती के मार्ग में इस ग्यान के बराबर और कोई पीत्र वस्तू नहीं है ऐसे जानकर जो पुरुष मेरे नमित कर्व करता है मेरी भक्ति करता है उस पुरुष को मेरा निर्गुन ग्यान प्राप्त होता है भे प्यारे, जिसकी गुरु में श्रदा है, मुझ में प्रिती है, मेरे घ्ञान की चाहना करके प्रेम से पढदता सुनता रहता है ऐसे इंद्रियों को वश्च करने वाला जो पुरुष, सो निश्चे करके घ्ञान को प्राप्त कर लेता है फिर इस ग्यान के सहारे से ततकाल ही परमशान्ती जो मेरा परमानन सवरूप है उसको प्राप्त करता है जो प्रानी सद्ध गुरू के पवित्रुपतेश को नहीं मानता गुरू के वचनों पर विश्वास नहीं करता ऐसा मेरी भक्ती से रहित सदा संशे करने वाला लोभी सुततकाल नश्ठ हो जाता है लोग पर लोग में कभी सुख नहीं पाता जिसने मेरे ज्यान को प्राप्त करके त्रीगणात्म कर्मों को त्याग दिया है जिसके संशे नश्ठ हो गए है ऐसा मेरी अरादना करने वाला जो चतुर पुरुष है मैं कर्मों के बंदनों से मुक्त हो जाता है इसलिए हे भारत अग्यान करके तुमारे मन में जो संशेवत्पन हुए हैं ग्यान रुपी खड़क से उन संशों को दूर करो और मेरी आज्या मान कर युद्ध करो इती श्री मद्वगवद गीता सूपनिशत सूप्रम विद्यायां योग शास्त्रे श्री कृष्णार जुन्समवादे कर्म सन्यास योगो नाम चतुर्थ अध्याये श्री कृष्णार पनस्तु भगवान श्री कृष्ण चंद्र महराज की जये इस परकार से 41-41 श्लोक वाला यह चतुर्थ अध्याये संपूर्ण होता है